Welcome to the first video of the series named Understanding the Pattern of CGPAC Prelimbs. आज की इस वीडियो मैं इंडियन एकोनॉमी यानि भारतिय अर्थेवस्था के सवाल किस टॉपिक से ज़्यादा आते हैं वो बताने वाला हूं। आपको मैं डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि आप इस पैटन पर पूरी तरह डिपेंडेंट ना रहें। सिलबेस के बाकी हिस्से को भी अच्छे से तयार करें। ये ग्राब पिछले पांच सालों के प्री के क्वेस्चन पेपर का एनलिसिस है। मेरा एक पूरा प्लेलिस्ट है एनलिसिस का वह आप आई बटन पर क्लिक करके देख लीजिएगा। इस ग्राब को मैंने वहां अच्छे से एक्स्प्लेन किया हुआ है। इस वीडियो में मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने जा रहा हूं। जहां से लगभग हर साल क्वेस्टन पूछे जाते हैं। इन टॉपिक को आपको अच्छे से तयार करना है। इनका पॉइंट वाइस सौट नोट्स बना लेना है या फिर माइन मैप बना लेना है। और अगर पॉसिबल हो तो इसको दिवार पर चिपका लें और डेली रिवाइस करते रहें। इससे आपका ये सभी टॉपिक अच्छे से तयार हो जाएगा। इकोनोमिक्स के इंपॉर्टन टॉपिक हैं इंडिस्ट्री यानि की उद्योग, कमिटी, Mohdreek, नीति, बैंकिंग और इकोनोमिक सर्वे peso ये मोस्ट इंपॉर्टन टॉपिक्स हैं। इंडुस्ट्री में आपको सब पढ़ना है, इसमें विभिंद्र, छेत्र जैसे की प्रात्मिंग, दृतियक और तृतियक, यानि की प्रैमरी, सेकेंडरी और टेर्सरी आपको अच्छे से तयार करना है। इसको आपको इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब चभी पढ़ना है और याद रखना है। इसमें आपको कुछ-कुछ फैक्ट भी याद रखना होता है, जैसे अलग-अलग बैंकों की स्थापना कब हुई थी, या फिर इनका राष्टियकरन कब हुआ था, ये आपको याद रखना है। उसके बाद लाष्ट टॉपिक है, आर्थिक सर्वेक्शन यानि की एकोनॉमिक सर्वे, तो आपको इसको भी अच्छे से तयार करना है। ये थोड़ा कॉंप्लेक्स टॉपिक है, लेकिन आप इसको अच्छे से तयार कर लेते हैं, तो ये आपको अच्छा माक्स स्कोर करने में हेल्प करेगा। तो ये था वीडियो जिसमें मैंने एकोनॉमिक के उन टॉपिक को डिसकस किया, जहां से सवाल पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आई होगी, थैंक्यू फर वाचिंग। इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।